Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम एनएमसी के उस नोटिस के बारे में बात करेंगे जिसमें एब्रोड से mbbs स्टूडेंट्स के लिए टू इयर्स की इंटर्नशिप के लिए कहा गया है। हम उन स्टूडेंट की भी बात करेंगे जो यूक्रेन रशिया वार के दौरान यूक्रेन से वापस इंडिया आ चुके हैं, क्या उनको इंडिया में admission मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस विषय पर भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपका इस साल इंडिया में कौन सी government और private कॉलेज में admission हो सकता है, तो आप हमारी Counseling बुक की हेल्प ले सकते हैं। इसमें मैंने प्रीवियस ईयर की कॉलेज वाइज, कैटेगरी वाइज और राउंड वाइज कट ऑफ दे रखी है। इसमें आपका जो भी स्कोर आ रहा है उसमें फाइव नंबर ऐड करके 21 में जो कॉलेज मिली थी उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। इसमें मैंने fees, seat matrix, choice list, required documents, bond और Counseling प्रोसीजर के बारे में समझा दिया गया है। State quota, all india quota, ayush, veterinary की अलग अलग बुक है इसमें। इसको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in या फिर इसके टेलीग्राम चैनल chopra education या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम सबसे पहले एम एम एनएमसी के उस नोटिस की बात करेंगे जो एफएमजी यानी फॉरेन medical ग्रेजुएट के बारे में कहा गया है। इसमें क्लियरली मेंशन है कि इसमें बिल्कुल क्लियर कहा गया है कि जो स्टूडेंट एब्रोड में mbbs के फाइनल ईयर में थी और कोविड नाइनटीन और रशिया यूक्रेन वार के कारण वो इंडिया लौट आए थे और अब उन्होंने अपने स्टडी कंप्लीट कर ली है, उनको mbbs की डिग्री मिल गई है। तो जिन स्टूडेंट ने 30 जून 22 तक यानी 30/6/2022 से पहले एब्रोड से mbbs का course कंप्लीट करके डिग्री ले ली है, वो इंडिया में एफएमजी टेस्ट में अपीयर हो सकते हैं। एफएमजी पास करने के बाद इंडिया में उनको टू इयर्स की इंटर्नशिप कंप्लीट करनी होगी, उसके बाद ही उनको इंडिया में mbbs की डिग्री मिलेगी और ये छूट एक ही बार के लिए दी गई है। अब जो यूक्रेन से, जो यूक्रेन से वार के दौरान जो स्टूडेंट इंडिया में आ चुके हैं और उनका course कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उनके लिए बैड न्यूज ये है कि अभी हाल ही में ही हेल्थ मिनिस्टर ने कहा है कि उनको इंडिया में किसी भी medical यूनिवर्सिटी में admission देने का कोई रूल नहीं है। हालाँकि वेस्ट बंगाल ने कहा है कि हम हमारे स्टेट के कैंडिडेट्स को इंडिया में ही admission देंगे और अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इस विषय पर दिल्ली में प्रोटेस्ट कर भी रहे हैं। तो हो सकता है इसके आगे जाके कोई ना कोई इसके अपडेट मिले इसके बारे में हमें। तो इसके बारे में जैसे ही अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। फिलहाल तो यही है कि उनके लिए ये बैड न्यूज ही है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।